दोस्तों, आज का यह वीडियो लाइकेन से जुड़ा हुआ फोर्थ पार्ट है, जिसमें कि हम लाइकेन के थैलस में पाए जाने वाले कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे, जिनसे कि आपके एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये कुछ ऐसे टर्म है जो कि आने वाले वीडियो में देखने को मिलेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रीथिंग पोर की। यदि हम बात करें ब्रीथिंग पोर की, these are present on the upper side of the thallus और ये गैसियस एक्सचेंज में सहायता करते हैं। तो आइए इनके बारे में डिटेल से जानते हैं। In some foliose lichen like Parmelia, तो हम लोगों ने फोलियोज लाइकेन के बारे में पढ़ा हुआ है जिनकी अपीयरेंस लीफ लाइक होती है। The upper cortex is interrupted by some opening called breathing pore which help in gaseous exchange. तो कुछ फोलियोज लाइकेन होते हैं जिनमें कि अपर कॉर्टेक्स रीजन यानी कि जो अपर रीजन होता है वो इंटरप्टेड रहता है, ब्रेकेज रहता है, जिसमें कि कुछ स्मॉल ओपनिंग पाई जाती है जिसे हम ब्रीथिंग पोर कहते हैं और यह गैसियस एक्सचेंज में सहायता करता है। आइए बात करते हैं दूसरे स्ट्रक्चर की जिसका नाम है cyphellae. These are found lower surface of the thallus. These are also help in gaseous exchange. On the lower cortex of some foliose lichen like Sticta, small depression develop which appear as cup-like white spot known as cyphellae. तो कुछ फोलियोज लाइकेन में जो लोअर कॉर्टेक्स रीजन होता है, लाइक अगर हम बात करें स्टिक्टा की, तो उसमें एक स्मॉल डिप्रेशन दिखाई देता है और ये इन्वर्टेड कप नुमा होता है, मतलब उल्टे कप नुमा होता है और एक सफ़ेद स्पॉट के रूप में होता है जिसे हम बोलते हैं cyphellae. Sometimes the pith that form without any definite border are called pseudocyphellae. तो कभी-कभी क्या होता है कि जो ये पिथ होते हैं, जो गड्ढे होते हैं, बिना किसी बॉर्डर के होते हैं, जिसे हम बोलते हैं स्यूडोसाइफिली। तो यदि हम बात करें इनके फंक्शन की, both the structure help in aeration, यानी कि स्यूडोसाइफिली और साइफिली दोनों ही गैसियस एक्सचेंज में मदद करते हैं। तो आइए इन दोनों के बारे में हम स्ट्रक्चर के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर ए वाला आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्मॉल आपको इंटरप्शन दिख रहा होगा जिसे हम बोलते हैं ब्रीदिंग पोर, और ये ऊपर की ओर यानी कि अपर कॉर्टेक्स रीजन में आपको देखने को मिलेगा, जो कि गैसियस एक्सचेंज में सहायता करता है। सेकंड है साइफिली, आप देख सकते हैं ये लोअर कॉर्टेक्स की ओर पाया जाता है और ये इन्वर्टेड कप लाइक स्ट्रक्चर होता है और ये वाइट स्पॉट के रूप में होता है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं अगले स्ट्रक्चर की जो कि है CEPHALODIUM. These are small warty outgrowth on the upper surface of the thallus like Peltigera. तो कुछ लाइकेन के थैलस जैसे कि पेल्टिजेरा की बात करें, इनके अपर सरफेस पे मस्सेनुमा संरचना पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं CEPHALODIUM.
They contain fungal hyphae of the same type as the mother thallus but the algal elements are always different. तो ये जो मस्सेनुमा संरचना बनती है तो इसके अंदर जो फंगल हाइफी होते हैं वो पुराने वाले थैलस की तरह होते हैं, परंतु जो एल्गल एलिमेंट्स होते हैं वो पुराने वाले यानी कि जो मदर थैलस होते हैं उनसे अलग होते हैं। तो याद रखिएगा कि जो CEPHALODIUM होते हैं ये मस्सेनुमा संरचना होती है या मस्सेनुमा आउटग्रोथ होता है, जिसके अंदर जो फंगल हाइफी होते हैं वो मदर थैलस की तरह होते हैं, लेकिन एल्गल जो एलिमेंट्स होते हैं वो हमेशा डिफरेंट होते हैं। They help in retain the moisture. तो CEPHALODIUM सहायता करता है थैलस में मॉइस्चर को बनाए रखने में। तो ऊपर की ओर आप थैलस देख सकते हैं और उसमें आउटग्रोथ देख सकते हैं, सेफलोडिया है, ठीक है ना। तो नीचे वाले बी वाले सेक्शन में आप इसके थैलस के वर्टिकल सेक्शन को देख सकते हैं। तो ऊपर की ओर आप देख सकते हैं आउटग्रोथ निकला हुआ है, जिसमें कि कॉर्टेक्स के अंदर आपको ब्लू ग्रीन एल्गी देखने को मिले। और ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी है मदर थैलस से वेरी करते हैं, यानी कि मदर सेल में पाया जाने वाला जो एल्गी है वो अलग होगा और जो CEPHALODIUM में पाया जाने वाला एल्गी है वो अलग होगा। आइए चलते हैं अगले स्ट्रक्चर की ओर जो कि है इसीडिया। तो यदि हम बात करें इसीडिया की, these are coral like outgrowth that are develop on the surface of the lichen. तो आइसीडिया कोरल लाइक आउटग्रोथ होते हैं जो कि थैलस के सरफेस पे डेवलप होते हैं। They are composed of external cortical layer of fungal hyphae with an internal algal layer. तो इनमें जो एक्सटर्नल कॉर्टिकल लेयर होता है वो फंगल हाइफी का बना होता है, जबकि जो इंटरनल लेयर होता है वो एल्गल लेयर का बना होता है। यदि हम बात करें सिफेलोडिया और इसीडिया में अंतर की, तो हमने पीछे डिस्कस किया था कि जो सिफेलोडिया होते हैं उनमें जो एल्गल कंपोनेंट होते हैं वो मदर थैलस से अलग होते हैं। But in case of Isidia, both Isidia and mother thallus have same algal element. तो इसीडिया में जो एल्गल कंपोनेंट पाए जाते हैं वो मदर थैलस में पाए जाने वाले एल्गल कंपोनेंट की तरह होते हैं। तो ये अंतर है इसीडिया और CEPHALODIUM में। यदि हम बात करें इसीडिया के फंक्शन की, तो इनका प्राइमरी फंक्शन है कि यह लाइकेन के जो सरफेस एरिया है, यानी कि जो लाइकेन का सरफेस है वो इंक्रीज़ कर देता है, जिससे कि इन्हें अधिक फोटोसिंथेटिक एरिया मिल जाता है। एक तरह से ये लाइकेन के थैलस में फोटोसिंथेटिक सरफेस को बढ़ाते हैं। इसके अलावा इनका एक और काम है कि यह एक रिप्रोडक्टिव बॉडीज़ की तरह बिहेव करते हैं। तो फिगर में आप इसीडिया देख सकते हैं, आपको ये कोरल लाइक अपीयरेंस में दिख जाएंगे। इसमें जो फंगल कंपोनेंट है और जो एल्गल कंपोनेंट है दोनों ही सेम है मदर थैलस की तरह, यानी कि जो मदर थैलस है उसमें जिस तरह का फंगल और एल्गल कंपोनेंट है वैसा ही इसीडिया में आपको देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ लाइकेन का वीएस सेक्शन है, आप नीचे की ओर देख सकते हैं, आपको इसमें अपर कॉर्टेक्स और लोअर कॉर्टेक्स देखने को मिलेगा और एल्गल लेयर देखने को मिलेंगे। और इनमें जो एल्गल लेयर है मदर Thallus और इसीडिया दोनों में सेम होंगे। आइए बात करते हैं अगले स्पेशल स्ट्रक्चर की, जो कि है soredia. The soredia are minute rounded separate outgrowth of the lichen thallus. तो जो Soredia होते हैं ये माइन्यूट राउंडेड स्ट्रक्चर होते हैं जो कि लाइकेन के Thallus से अलग हो जाते हैं। They are composed of algal cell clasped and surround by fungal hyphae. तो जो इनमें एल्गल सेल होते हैं वो फंगल हाइफी के द्वारा घिरे होते हैं। Both the fungal and algal components are the same as the parent thallus. तो Soredia में पाए जाने वाले जो भी फंगल और एल्गल कंपोनेंट है वो पेरेंट Thallus यानी कि मदर Thallus के समान होते हैं। So soredia are form in fairly large number on the surface over और margins of the lichen thallus. The soredia are widely disseminated by wind over और rain and on the suitable substrate germinate give rise to new thalli. तो Isidia की भांति Soredia भी रिप्रोडक्शन में सहायता करता है। विंड के थ्रू या फिर रेन के थ्रू ये मदर Thallus से अलग होता है और सूटेबल सबस्ट्रेट पर पहुंचकर जर्मिनेट करता है और नए Thallus का फॉर्मेशन करता है। तो आप फिगर में देख सकते हैं ये ग्रीन कलर का दिख रहा है, ये एल्गल सेल है, उसके चारों तरफ फंगल हाइफी है, ठीक है। यह एक Soredia का स्ट्रक्चर है और इसमें एल्गल और फंगल हाइफी दोनों ही मदर Thallus की तरह होते हैं। फेवरेबल कंडीशन में ये पेरेंट Thallus से डिटैच होते हैं और सूटेबल सबस्ट्रेटम पर पहुंचकर ये जर्मिनेट करके न्यू Thallus का फॉर्मेशन करते हैं। आइए चलते हैं अगले स्ट्रक्चर की ओर, जो कि है Soralia. In some foliose and fructose and in a few crustose form of lichen the soredia are massive together into compact body known as soralia. तो कुछ लाइकेन जैसे कि फोलियोज, फ्रक्टोज और क्रस्टोज में क्या होता है कि जो Soredia होते हैं वो आपस में जुड़कर एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं Soralia. तो Soralia Soredia का ही कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर है। तो आप फिगर में देख सकते हैं Soredia का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो जब ये Soredia कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होते हैं यानी कि एक मैसिव स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम बोलते हैं Soralia, सिंगुलरली हम बोल सकते हैं सोरेलियम। तो दोस्तों ये था हमारा लाइकेन से जुड़ा हुआ आज का फोर्थ पार्ट। नेक्स्ट पार्ट यानी कि फिफ्थ पार्ट में हम लाइकेन के रिप्रोडक्शन के बारे में जानेंगे, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो अगला पार्ट देखना मत भूलिएगा। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।